नागदेव को महादेव का विशिष्ट आभूषण माना जाता है, जहाँ देवी देवता सोने चांदी के आभूषणों से अपने तन को श्रृंगारते हैं, वहीं महादेव गले में नाग धारण कर योगेश्वर बन जाते हैं। भारतीय आख्यानों में सर्प जाति और नाग से जुड़े कितने ही प्रकरण हैं। कहा जाता है कि हमारी धरती भी शेष नाग पर ही टिकी हुई है। समुद्र मंथन की कथा वासुकी नाग से जुड़ी है तो कृष्ण की बाल लीलाओं में कालिया नाग की कथा बड़ी ही रोचक है। महाभारत में तक्षक नाग का ज़िक्र है और वहीं श्री कृष्ण के भाई बलराम को शेषनाग का अवतार माना जाता है। पौराणिक आख्यानों के अनुसार दक्ष प्रजापति की कन्या कद्रू का विवाह कश्यप ऋषि से हुआ था और कद्रू ने एक हज़ार नागों को जन्म दिया था। इसी वंश को नागवंश कहा गया है। शिव शंकर के अतिरिक्त विष्णु, सूर्य, भैरव, गणपति, मनसामा, बिहुला भवानी विषहरि देव और लोक देवी देवताओं के साथ भी सर्प व नाग जाति का संबंध जोड़ा जाता है। लेकिन नागों के प्रधान देवता नागेश्वर शिव ही हैं, इसीलिए उन्हें नागेश, नागपति, नागराज, नागनाथ आदि कहकर संबोधित किया जाता है। सनातन धर्म के साथ जैन, बौद्ध आदि धर्मों में भी नाग को प्राणमय भाव से स्वीकार किया गया है। भविष्य पुराण के ब्रह्म पर्व में नाग पंचमी की कथा के अनुसार एक बार आस्तिक मुनि ने सर्प यज्ञ रोकने के लिए पांडव वंशी राजा जन्मजय को राज़ी किया था और नागों की रक्षा की थी। जिस दिन नागवंश के रक्षार्थ इस महायज्ञ को रोका गया था, वह श्रवण शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि थी। इस तरह सर्प जाति के विजय दिवस के दिन नाग पंचमी मनाने की परंपरा भारतीय समाज में आज भी बनी हुई है। इस दिन सर्प जाति के नाम पर पूजा पाठ व दूध अर्पित किया जाता है और उनके प्रतीक रूप व आकृति चिन्ह पूजा गृह में बनाए जाते हैं। पुराणों में कुल आठ प्रकार के नागों का वर्णन मिलता है, जिनका की वर्णन इस प्रकार है। शेषनाग। शेषनाग के बारे में कहा जाता है कि इनके ही फन पर धरती टिकी हुई है। यह पाताल लोक में रहते हैं। चित्रों में अक्सर हिंदू देवता भगवान विष्णु को शेषनाग पर लेटे हुए चित्रित किया गया है। दरअसल शेषनाग भगवान विष्णु के सेवक हैं। वासुकि शेषनाग के भाई वासुकि को भगवान शिव का सेवक माना जाता है। नागों के दूसरे राजा वासुकि का इलाका कैलाश पर्वत के आसपास का क्षेत्र है। पुराणों अनुसार वासुकि नाग अत्यंत ही विशाल और लंबे शरीर वाले माने जाते हैं। वासुकि को भविष्य ज्ञात था कि आने वाले समय में नागकुल का नाश किया जाएगा। ऐसे में उन्होंने नागवंश को बचाने के लिए उनकी बहन का विवाह जरत्कारु से कर दिया था, क्योंकि वह जानते थे कि उनका पुत्र ही नागों के वंश को बचा सकता है। जरत्कारु के पुत्र आस्तिक ने जन्मजय के नाग यज्ञ के समय सर्पों की रक्षा की थी। तक्षक आठ प्रमुख नागों में से एक कद्रू के पुत्र तक्षक भी पाताल लोक में निवास करते हैं। इतिहासकारों के अनुसार तक्षक नाम की एक जाति थी, जिनका जातीय चिन्ह सर्प था। उनका राजा परीक्षित के साथ भयंकर युद्ध हुआ था, जिसमें परीक्षित मारे गए थे। तब उनके पुत्र जन्मजय ने तक्षकों के साथ युद्ध कर उन्हें परास्त किया था।
नंबर चार, काक्रोटक। कक्रोटक और ऐरावत नाग कुल का इलाका पंजाब की इरावती नदी के आसपास माना जाता है। कक्रोटक शिव के एक गण और नागों के राजा थे। शिव जी की स्तुति के कारण ही कक्रोटक जन्मजय के नाग यज्ञ से बच निकले थे और उज्जैन में उन्होंने शिव की घोर तपस्या भी की थी। नंबर पाँच, पद्म। पद्म नागों का गोमती नदी के पास के नेमिश नामक क्षेत्र पर शासन था। बाद में यह मणिपुर में बस गए थे। असम के नागवंशी इन्हीं के ही वंश है। दरअसल नागों को समाप्त करने के उद्देश्य से जन्मजय के नाग यज्ञ से भयभीत होकर शेषनाग हिमालय पर, कंबल नाग ब्रह्मजी लोक में, शंखचूड़ी मणिपुर राज्य में, कालिया नाग यमुना में, धृतराष्ट्र नाग प्रयाग में, इलापात्र ब्रह्म लोक में, कारकोटक महाकाल वन और अन्य कुरुक्षेत्र में तप करने चले गए थे। तो मित्रों, यह था सनातन धर्म में वर्णित नागों का रहस्य। अगर आप अभी तक इस वीडियो के साथ हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मैं मिलूँगा आपको अगले ऐसे ही किसी और वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।